गुड मॉर्निंग इस्ट्रेंट्स, माइसेल्फ विजे लक्ष्मी शांडिले, फैकल्टी ओप शिवजोती एदुकेशनल ग्रूप कोटा, हावार यू आल, आई होब यू आल आर फाइन, बच्चो आज हम कक्षा आठ की पूरक पाठे भुस्तत भारत की खोज का अध्याय 6 और 7 पढ़ेंगे, बच्चो अध्याय 5 में आपने पढ़ा कि किस प्रकार भारत पर अनेक विदेशी शाशकों ने आक्रमन करके हमारी धार्मिक, राजनेतिक और आर्थिक व्यवस्ता को नुकसान पहुंचाया, लेकिन बच्चो ये सभी जो विदेशी आक्रमन कारी थे, इन्होंने कभी हमें अपना गुलाम बनाने की कोशिश नहीं की, लेकिन इन सभी विदेशी आक्रांताओं में अंग्रेजों ने तो हमारा आर्थिक शोशन करते करते हमारी पूरी राजनेतिक व्यवस्ता को ही अपना गुलाम बना लिया, और बच्चो धीरे धीरे भारत कि गुलाम बन गया, आईए पढ़ते हैं अध्याय छे, अंतिम दौर, भारत राजनेतिक और आर्थिक द्रश्टी से पहली बार एक अन्य देश का पुछला बनता है, बच्चो पुछला का अर्थ होता है पीछे पीछे चलने वाला, यानि कि जैसे ब्रिटिश शाशक हमें आ आंग्रेजी राज्ये की स्तापना उसके लिए एक दम नई घटना थी, भारत पहले भी जीता जा चुका था, लेकिन ऐसे आक्रमन कारियों द्वारा जो उसकी सीमाओं में आकर बस गए और अपने को भारत के जीवन में शामिल कर लिया, उसने अपनी स्वाधिनता कभी नह नहीं बना था, भारत कभी ऐसी राजनेतिक और आर्थिक व्यवस्ता में नहीं बन्धा था, जिसका संचालन केंद्र उसकी धर्ती से बाहर हो, बच्चों भारत में अंग्रेजी राज्ये की स्तापना होना भारत के लिए एक दम नई घटना थी, क्योंकि भारत पर अब तक कई विदेशी आकरमन कारियों ने शाशन किया था, लेकिन उन्होंने भारत की धर्ती को कभी गुलाम बनाने की कोशिश नहीं की, वह हमारे यहां आये, उन्होंने हम पर शाशन किया, हमारे यहां वो रहे भी सही, यहां आकर बसे भी सही, लेकिन उन्होंने भारत को अपना नियंतरन कर लिया और ये यहाँ पर हम पर सिर्फ शाशन करने आया थे इन्होंने कभी भी हमें अपना नहीं समझा और पहली बार भारत की जो स्वाधीनता थी वो खो गई थी यानि कि कहें कि उन्होंने हमारी स्वाधीनता का यानि हमारी स्वतंतरता का हरन करके हमें अपना गुलाम बना लिया था और हमारी पूरी राजनितिक आर्थिक जो वेवस्ता थी उसका संचालन हमारे देश की धर्ती से बाहर विदेश से हो रहा था तो इस प्रकार बच्चों उन्होंने हमें अपना गुलाम बनाया यह वेवस्ता ऐसी थी जिसका संचालन बाहर से होता था जो उस पर लाद दी गई, भारत बिटिश साचे का उपनेवेशिक और खेती हर पुछला बन कर रहे गया, बच्चो ये जो राजनितिक वैवस्ता थी, जिसका संचालन जो हमारे उपर एक तरसा में गुलाम बनाने के लिए की गई थी, इसका संचालन विदेशी धर्ती से हो रहा था, और बिटिश जो शाशक थे, उन्होंने हमारे देश को अपना उपनिवेश बना लिया था, बच्चो उपनिवेश का अर्थ होता है कि लंबे समय तक हमारे देश पर, किसी विदेशी का शाशन हो जाना, और हमारे जितने भी अधिकार होते हैं, वह सारे अधिकार हमारे समाप्त कर दिये जाते हैं और किसी और देश के आदेश है जो उनके द्वारा कानून बनाए जाते हैं हमें उनको फोलो करना पड़ता है उन्ही को मानना पड़ता है तो देश पर अन्य देश का अधिकार एक तरसे हमारे देश पर किसी अन्य देश का अधिकार हो जाना बच्चो सभी अधिकार बिटिश शाषकों के हाथ में ही थे और भारती जनता अंग्रेजों की बात मानने के लिए बात धिये हो गई थी और हमारे सारे जो हमारे उनके जितने भी खर्चे थे वह भी एक तरसे भारती जनता के सिरपरी थे यानि कि उनका आर्थिक बोज भी हमें ही उठाना था भारत में बिटिश शाषन के अंतर विरोध राम मोहन राय बंगाल में अंग्रेजी शिक्षा और समाचार पत्र बच्चों जब अंग्रेज हमारे देश में शाषन करने के लिए आये तो व्यक्तिगत रूप से अंग्रेजों ने जिनमें शिक्षाविद, प्राच्चे, विध्या, विशारत, पत्रकार, मिशनरी और अन्य कुछ लोग थे पाश्चाते संस्कृती को भारत लाने में इन्ही लोगों ने महतपून कारिय किया शिक्षा के प्रसार को नापसंद करने के बावजूद, खुद ब्रिटिश सरकार को परिस्तितियों से मजबूर होकर अपनी बढ़ती हुई वैवस्ता के लिए क्लरकों को प्रशिक्षित करके तैयार करने का प्रभंध करना पड़ा इसलिए धीरे धीरे शिक्षा का प्रसार होने लगा धीरे धीरे परिवर्तन होने लगा और आधुनिक चेतना का प्रसार हुआ बच्चो जब अंग्रेज हमारे देश में शाषन करने आये तो उनके वहां से कई शिक्षा, वीद, पत्रकार, प्राच्चे, विध्य, विशारत और कई लोग हमारे भारत में आये और उन्होंने प्राष्चते संस्कृति को भारत में लाने का प्रियास किया जिसमें काफी तक वो सफल भी हुए और इसलिए आज भी हमारी भारतिय संस्कृति पर हमें पाश्चाते प्रभाव दिखाई देता है, बच्चो जब अंग्रेज भारत आये तो उनका उद्देश है तो यह था कि हमारी जो भारतिय जनता है वो अनपड़ी रहे, शिक्षा का प्रसार उन यह था लोगों का शिक्षित होना भी आवशक है, वरना उनके द्वारा संचालित की जारे कारी है, कैसे संपन होगे और इसलिए उन्होंने मजबूर होकर हमारे यहां पर शिक्षा का प्रचार-प्रसार करना प्रारम किया और दीरे-दीरे जो यह परिवरतन हुआ, और यह से हमारे अंदर आधुनिक चेतना का भी प्रचार प्रसार हुआ लेकिन बच्चों उन्होंने जो हमारे यहाँ पर सुधार किये वो सिर्ख शिक्षा तक ही सीमित नहीं थे हमारे यहाँ पर और भी कई सारी चीजों में हमने विकास किया जैसे नई तकनीक, रेल गाड़ी, छापा खाना, दूसरी मशीने, युद्ध से अधिक कारगर तरीके यह सब ऐसी बाते थी जिनकी उपेक्षा नहीं की जा सकती यानि कि हम यह तो इस बात को तो हम सुईकार करेंगे बच्चों की अंगरेजों ने भले हमें गुलाम बना कर हम पर लंबे समय तक शाशन किया लेकिन उनके यहाँ आने से हमने तकनीकी शेत्र में भी बहुत उन्नती और प्रगती की लेकिन उन्होंने जो ये विकास के कारिये किये इसमें कही ना कहीं उनके खुद के नहित स्वार्थ थे उनका खुद का स्वार्थ इनमे नहित था लेकिन बच्चों भारत में तक्नीकी शेत्र में भारत का विकास होने लगा, दीरे दीरे भारत में नहीं नहीं तक्नीके आई, शिक्षा का हमारे यहां प्रसार होने लगा, लेकिन अभी भी भारत में जो सामाजिक व्यवस्ता थी, उसमें सुधार की अत्यधिक आउशकता थ अठारवी शताबदी में इनका आगमन हुआ तो राजाराम मोहनराय जो थे वे एक नए धंग के व्यक्ति थे जिन में प्राचीन और नवीन ज्यान का मेल था वे संस्कृत फार्सी और अर्बी के विद्वान थे उन्होंने अंग्रेजी और पश्चिम के धर्म और संस्कृत क स्रोतों की खोज के लिए ग्रीक, लातिनी और इब्रानी भाषाएं सीखी शिक्षा को आधुनिक धाचे में ढाल कर उसे पुरानी पंडिताव, पद्दती के चंगुल से निकालने के लिए वे बहुत उत्सुक थे इन सबसे अधिक जो उनमें सबसे अधिक जो गुन था व बच्चो राजाराम मोहन राय जो थे वो एक नए धंग के ऐसे व्यक्ति थे वो जिने प्राचीन और जो नवीन ग्यान था उसका उन्हें दोनों का उन्होंने मेल करवाया यानि कि वे चाते थे कि भारती जो लोग हैं वो अपनी प्राचीन भाषा के साथ साथ जो अंग्र और बच्चो उन्होंने प्राचीन शिक्षा को आधुनिक शिक्षा से जोडने के लिए पूरा प्रयत्न किया यानि कि भारत में जो शिक्षा चलाई जा रही थी वह अभी तक कहते हैं जैसे कि रूडी वादिता से ग्रसित थी उसमें कही ना कही ऐसी चीजे थी जिसे शिक आधुनिक शिक्षा से हमें बहुत दूर करती थी तो इसी लिए उनका ये मानना था कि भारत की जो प्राचीन शिक्षा है उसका आधुनिक शिक्षा से मेल करवाना अत्यंत आउशक है इसके साथ उन्होंने समासुधार के भी कई कारी किये उन्होंने हमारी धार्मिक और साथ ही साथ उनी के प्रियास से ब्रिटिश सरकार ने सती प्रथा पर रोक लगाया। 1857 की महान क्रांती जातियता वाद। बच्चो 1857 की जो क्रांती थी वह हमारे भारत का पहला स्वतंतरता संग्राम था। लेकिन कई ऐसे कारण रहे जिसके कारण हमारे भारत का पहला स्वतंतरता संग्राम असफल हुआ। मई सन 1857 में मेरट की भारतिय सेना ने बगावत कर दी। विद्रो की योजना खूफिया ढंग से बहुत अच्छी तरह बनाई गई थी। लेकिन नियत समय से पहले हुए विस्पोट ने नेताओं की योजना ही बिगार दी। बच्चों जैसा कि आपने इतियास में पढ़ा होगा 1857 की जो क्रांती थी इसकी शुरुआत मेरट में बेरगपुर की चावनी में सेनिकों के विद्रों से हुई थी। और ये जो क्रांती हुई थी इसका कारण था कार्तूस वाली घटना यानि की इस 1857 के 77 संग्राम की शुरुआत जो मेरट के बेरगपुर में सबसे पहले हुई इसका कारण रहा वहाँ पर अंग्रेजों द्वारा सेनिकों को जो कार्तूस दिये जाते थे उस पर जो चर्बी लगी होती थी वो जानवरों की चर्बी होती थी सुर और गाय की चर्बी का प्रियोग किया जाता था और सेनिकों को उसे मुह से काट कर फिर उसको प्रियोग सेना में हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे, तो उनकी धार्मिक भावना इससे कही न कही आहत हो रही थी, इसलिए उन्होंने विद्रो कर दिया कि हम इन कार्तुसों का प्रियोग नहीं करेंगे, इसलिए 1857 की क्रांती का प्रारंब मेरट में बेरगपुर की छावनी से सबसे पहले शुरू हुआ और मंगल पांडे जो सैनिक थे, उन्होंने सबसे पहले इस क्रांती को वहाँ पर प्रारंब किया, बच्चों ये क्रांती जो योजना बनाई गई थी, वो बहुत ही खूफिया, खूफिया का अर्थ होता है गुप्त तरीके से, बहुत ही गुप्त तर अचानक से बैरकपुर के सैनिकों ने विद्रो कर दिया, इसलिए नियत तिती से पहले, यानि कि जो तारीक निशित की गई थी, उससे पहले ही ये क्रांती प्रारंब हो गई, और इसके कारण जो विद्रो ही थे, उन्हें कही ना कही एकता का अभाव रहा, यानि कि सब का दमन कर दिया गया, बच्चों ये जो प्रहला भारत का सोतंतता संग्राम था, जो कि 1857 में किया गया, ये एक ऐसी क्रांती थी, जिसने वास्तों में अंग्रेज सरकार के एकतर से होश उड़ा दिये थे, लेकिन फिर भी कही ना कही हमारे जो भारती लोग थे, उन्हें कह कही एकता की कमी रही कि अंग्रेज सरकार द्वारा इस क्रांती का दमन कर दिया गया, लेकिन बच्चों ये जो क्रांती हुई, इसने अनेक क्रांती कारियों को इतियास में अमर कर दिया, और उनका इतियास में बहुत नाम हुआ, जिनको आज भी हम बहुत सम्मान के साथ य आता है बच्चों जो आम जनता श्रद्धा पूर्वक उनका नाम इस्मरन करती है चांसी की रानी लक्ष्मिबाई बच्चों चांसी की रानी लक्ष्मिबाई जो 20 वर्ष की आयू में लड़ते लड़ते मारी गई जिस अंग्रेज जनरल ने उसका मुकाबला किया उसी ने उ बहादुर और सहासी थी, एक तरह से उन्होंने अंग्रेजों को नाको चने चबाने के लिए विवश कर दिया था और इस विद्रों ने ब्रिटिश आशन को जगजोर कर रख दिया, ब्रिटिश पार्लियमेंट ने इस इंडिया कमपनी से देश को अपने हाथ में ले लिया, बच्चों ये जो क्रांती थी, इस क्रांती ने एक तरह से पूरे ब्रिटिश सामराज्य को जगजोर कर रख दिया था, और इसके परिणाम स्वरूप ये हुआ कि जो इस इंडिया कमपनी थी, उसका ब्रिटिश पार्लियमेंट ने इस इंडिया कमपनी का शाषन समाप्त क और ब्रिटेन की जो रानी थी जो हां की महारानी थी पूरा शाषन तंत्र उसने अपने हाथ में ले लिया यानि कि अब भारत पर सीधा सीधा जो शाषन था वो ब्रिटेन के राज तंत्र का हो गया था हिंदूओं और मुसल्मानों में सुधारवादी और दूसरे आंदोलन हिंदू धर्म के कुछ सामाजिक रीती रिवाजों से खिन होकर बहुत से हिंदू इसाय धर्म की और आकरशित हुए और बंगाल में कुछ प्रसिद व्यक्तियों ने भी धर्म परिवर्तन कर लिया राजाराम मोहनराय ने हिंदू ब्रह्म समाज की इस्तापना समाज सुधारवादी आधार पर की बच्चों जब अंग्रेजों का भारत में आगमन हुआ तो उनके आगमन का प्रभाव हमारे यहां पर धर्म पर भी उनके विचारों का प्रभाव पड़ा यानि की अंग्रे धर्म के जो रूडी वादी रीती रिवास्ते उनमें कही ना कहीं परिवर्तन होने लगा या कहें कि परिवर्तन की आवशक्ता महसूस की गई तो इसलिए हमारे कई हिंदू जो लोग थे वो धीरे-दीरे अंग्रेजों का जो धर्म था यानि इसाई धर्म जो था दीरे-दीर उसकी तरफ आकरशित होने लगे और कई हिंदूों ने इसाई धर्म ग्रहन कर लिया और राजाराम महुन राय जो थे उन्होंने भी हिंदू धर्म की जो रूडी वादी परंपराएं थी उनमें सुधार के लिए उन्होंने ब्रह्म समाज की इस्तापना की जिसका उद्देश था जो स्वामी दयानन सरस्वती ने जो सुधारवादी आंदोलन प्रारम किया यह आरिय समाज का आंदोलन था और नारा था वैदो की ओर लोटो यानि कि स्वामी दयानन सरस्वती जी ने समाज सुधार के उद्देशे से आरिय समाज की इस्तापना की और उनका प्रमुक नारा था कि हमें अपने भारतियों को अपनी प्राचीन परंपराओं यानि कि जो वेदों से संबनी जो परंपरा हैं उनकी तरफ फिर से लोटना चाहिए और उन्होंने समासुधार के भी कई कारी किये जैसे लड़के लड़कियों में समान रूप से शिक्षा के प्रसार में इस्तिती का सुधार करने में और दलित जातियों के इस्तर को उँचा उठाने में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया बच्चो स्वामी दयानन सरस्वती ने समासुधार के अनेक कारी किये उन्हीं में ऐसे जैसे था कि उनका ये मानना था कि लड़कियों को भी लड़कों के समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार होना चाहिए और उन्होंने इस्तिति को सुधारने के लिए भी अनेक प्रियास किये साथ ही साथ उन्होंने जो दलित वर्ग था जो अचूत वर्ग था जिने हमारे भारतिय समाज में कई अधिकारों से वंचित रखा गया था उन्हें शिक्षा के अधिकार से भी वंचित रखा गया था तो उनका ये मानना है कि दलितों को भी समान अधिकार समाज में मिलने चा तो सामने आया वे राम कृष्ण परमहंस थे वे धार्मिक थे और साथ ही बहुत उदार थे वे हर तरह की सामप्रदाइक्ता के विरोधी थे उन्होंने इस बात पर बल दिया कि सभी मार्ग सत्य की और जाते हैं बचो स्वामी दयानन सरस्वती के बाद में जो एक अन्य व्यक्ती जो भारत के समा सुधार के उद्देशे से जिनका आगमन हुआ उन्हें प्रमुख नाम है श्री राम कृष्ण परमहंस का बच्चो श्री राम कृष्ण परमहंस जो थे वे बहुत धार्मिक थे लेकिन धार्मिक होने के सासा जो उनके विचार थे वो उदारवादी थे यानि कि वो धर्म को लेकर कटर नहीं थे एक तरह से वो कहें कि धर्म के प्रती उनका जो दृष्टी कौन था वो बहुत थी का था यानि कि वह जो धर्म से संबंदी जो लूरीवादी और रिती रिवाज होते हैं जो अंधविश्वास होते हैं उनके वे वीरोदी थे और उन्होंने इस बात पर बल दिया कि जितने भी धर्म हैं वो सभी हमें एक ही बात सिखाते हैं या हमें एक 서berry का मार्ग यानि कि उनका ये कहना था कि हमें कभी भी धार्मिक बंदनों में बंध कर किसी गलत कारिय को नहीं करना चाहिए या गलत कारिय में किसी का साथ नहीं देना चाहिए क्योंकि धर्म हमें सत्ते का मार्ग दिखाता है बचो इसी प्रकार एक अन्य समा सुधारक थे विवेका नंद विवेका नंद ने अपने गुरु भाईयों के सयोग से राम कृष्ण मिशन की इस्तापना की जिसमें सामप्रदाइक्ता नहीं थी विवेका नंद के पास अतीत का आधार था और उन्हें भारत की विरासत पर ग भी राम कृष्ण जो परमंस थे उनके शीशे थे और इन्हों ने अपने गुरु भाईयों के सयोग से राम कृष्ण मिशन की इस्तापना की ये उनके प्रमुक शिश्यों में से थे और ये भी धार्मिक भेदभाव से परे थे यानि कि इनका मानना था कि हमें धार्मिक जोड़ना चाते थे यानि कि वह विचारों से आधुनिक भी थे लेकिन भारत की जो प्राचीन परमपराएं थी उनका भी वह पूरी तरह से सम्मान करते थे और उनका ये मानना था कि कहीं न कहीं भारतिये परमपराओं में रीती रिवाजों में धर्म में कहीं न कहीं रूड वो बहुत ही आधुनिक था वे भारत के अतीत और वर्तमान के बीच एक तरह के सेतु थे वे बंगला और अंग्रेजी के ओजस्वी वक्ता थे और बंगला गद्धे और ललित कविता के लेखक थे वे सुन्दर व्यक्तितु के धनी थे रोबिले शालीन और गरिमावान बच् और वर्तमान के बीच तालमेल बैठाने की पूरी-पूरी कोशिश की और उनका व्यक्तित भी बहुत आकशक था और इसलिए वह लोगों को अपनी और अपने विचारों की और आकशित करने में सफल भी हुए उनमें भारत को आगे बढ़ाने की गहरी लगन थी अठासो तराण में इसवी में उन्होंने शिकागो में अंतराश्टी धर्म सम्मिलन में भाग लिया और भारत को प्राचीन रूडियों से बाहर निकाल कर आगे बढ़ाने की जो उनकी कोशिश थी उसके लिए उन्होंने कई कारिये भी किये उन्होंने एकेश्वरवात का उपदेश दिया उनके अनुसार वर्ण वेवस्ता एक तरह की सामाजिक वेवस्ता है जो धर्म से अलग थी और उसे अलग ही रहना चाहिए विवेका नंद ने कर्मकान के निरर्थक तात्विक विवेचनों और तरकों की घोर निंदा की बच्चों विवेका नंद जो थे उन्होंने एकेश्वरवात का उपदेश दिया यानि कि एक ही ईश्वर को मानने का उन्होंने उपदेश दिया साथी साथ हमारे प्राचिन भारती समाज में बच्चों वर्ण वेवस्ता व्याप्त थी और ये जो वर्ण वेवस्ता हमारे समाज था लेकिन धीरे धीरे जो हमारा भारती समाज है वो धर्म प्रधान हो गया और विवेका नंत का स्वामी दयानन सरसुती का यही कहना था कि भारती समाज को वर्ण व्यवस्ता पर ही आधारित होना चाहिए हमारी समाजिक जो व्यवस्ता है वो व्यवस्ता पर आधारित तो इसमें कर्म का कहीं कोई इस्तान नहीं रहा चाहे कोई ब्रामन का पूत्र है लेकिन अगर वो कर्म उसका वैशे कर्म कर रहा है या शत्रिय कोई कारे करा है सैनिक सेना में सेनिक है लेकिन वो कहलाएगा ब्रामनी लेकिन प्राचीन काल में कारे के आधार पर उसके वर्ण का निर्धारन किया जाता था तो उनका यही मानना था कि जो सामाजिक व्यवस्ता है वो वर्ण पर ही आधारित होनी चाहिए इसके सासाथ उन्होंने जाती पाती में जो चुवा चूत और अंद्विश्वास की जो भावना हैं उनका भी उन्होंने घोर विरोध किया सन 1902 में 49 वर्ष की आयू में उनकी म्रत्ती हो गई बचो सन 1902 में स्वामी दयानन सरसुती की बहुत ही अलपायू में यानि कि उनकी आयू अधिक नहीं थी बहुत कम उमर में ही उनकी म्रत्ती हो गई विवेका नंद के ही समकालीन थे रविंद्रनाट टैगोर बचो आपने रविंद्रनाट टैगोर का नाम जरूर सुना होगा तो जो रविंद्रनाट टैगोर थे वो विवेका नंद के समकालीन थे यानकी उनके समय के ही थे वे राजनितिग्ये नहीं थे किन्तु वे समवेदन शील और भारतिय जंता की स्वाधीनता के प्रती समर्पित थे 20 सधी के पहले दशक में बंगाल में व्याप्त स्वधेशी आंदोलन में उन्होंने भाग लिया और अमरत सर के हत्याकांड के समय उन्होंने सर का खिताब लोटा दिया रविन्ना टैगोर जो थे वो राजनितिग्ये नहीं थे किन्तु भारतियों के प्रती भारतियों की शिक्षा और संस्कृति के प्रती वो बहुत ही सजक थे और भारतिय जनता की स्वाधीनता के प्रती भी वे बहुत ही समर्पित थे और इसलिए जब अमरिच सर में जो जलियावाला बाग हत्याकान हुआ तो अंग्रेजों के द्वारा उन्हें जो सर का खिताब दिया गया था जो उपादी दी गई थी जो पद्वी उन्हें दी गई इस्तापित शांती निकेतन जो है वो भारतिय संसकृती का प्रमुख केंद्र बन गया देश, विदेश के विध्यार्थी वहाँपर शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते हैं वहाँपर कई भारतिय संसकृती से सम्भनित कई सारी चीजे वहाँपर सिखाई जाती है और एक योग्य व्यक्ति तयार किया जाता है और इसलिए कई विद्यारती वहाँ पर विदेशों के भी कई लोग वहाँ पर विद्यायत्दिन करने के लिए आते हैं। के लिए विवश किया कि वे अपने विचारों के संकीन गेरे से बाहर निकर कर मानवता को प्रभावित करने वाले व्यापक प्रश्न पर ध्यान दे टैगोर भारत के सबसे बड़े मानवता वादी थे।